Hi, welcome to Math Solutions Foundation. इस video में Exercise 1.1 का class ninth NCERT book से सॉल्व किया जाएगा सारे क्वेश्चंस। तो इसमें केवल फोर ही क्वेश्चंस हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। First question, is zero a rational number? Can you write it in the form p by q, where p and q are integers and q not equal to zero? तो पहले जो यहाँ पर दो पार्ट है इस क्वेश्चन में, पहला पार्ट कह रहा है कि is zero a rational number, तो इसका आंसर होगा yes it is a rational number. तो फर्स्ट पार्ट का आंसर हो गया, और आप जानते भी हो कि ये रेशनल नंबर है। लेकिन यहाँ पे कुछ और भी कह रहा है, कह रहा है कि क्या हम जीरो को p by Q के फॉर्म में लिख सकते हैं, जहां पर p और q क्या है, इंटीजर्स है, और q not equal to zero हो। तो यस हम लिख सकते हैं। जैसे कि जीरो आपके पास है, जीरो को आप लिख सकते हो ना ऐसे जीरो अपान वन, तो we can write zero is equal to zero upon one, where where zero, this zero and this one are integers, isn't that? And आप ये भी जानते हो कि q, q मतलब क्या था, one, one is not equal to zero and q is not equal to zero, that is one is not equal to zero. तो ये हमारा आंसर हो गया। सेकेंड क्वेश्चन पे आते हैं, find six rational numbers between three and four. Okay, question number two, find six rational numbers between three and four. तो हम यहां पे लिख लेंगे थ्री एंड फोर। सबसे पहले देखेंगे कि डिनोमिनेटर क्या है इसका। तो यहां पर वन है, यहां भी वन है। हमें निकालने हैं सिक्स रेशनल नंबर्स, तो सिक्स में एक ऐड कर दीजिए, कितना हुआ सेवन। अब यहां पर जो डिनोमिनेटर है यहां पर हमें सेवन लाना है, तो यहां पर सेवन लाने के लिए इस नंबर में न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में दोनों में सेवन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो let us multiply, what will you get, three into seven upon one into seven, and यहां से आंसर आने वाला है सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन अपान सेवन, और आपका यहां पे आएगा फोर सेवन जा ट्वेंटी एट अपान सेवन। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर डिनोमिनेटर सेम हो गया है। जब डिनोमिनेटर सेम हो तो न्यूमरेटर में देखिए क्या डिफरेंस है, तो 21 और 28 में सेवन का डिफरेंस आ रहा है, मतलब कि सिक्स नंबर्स आराम से मिल जाएंगे। केवल आपको 21 से आगे काउंट ही तो करना है। मेरे कहने का मतलब यह है कि इससे 21 अपान सेवन से जस्ट बड़ी नंबर आप तुरंत पता कर लेंगे यहाँ से, इससे जस्ट बड़ा नंबर है twenty two upon seven, इससे जस्ट बड़ा नंबर होगा ट्वेंटी थ्री अपान सेवन, इससे जस्ट बड़ा number twenty four upon seven, इसको हम थोड़ा और दूर कर लेते हैं, इससे बड़ा क्या होगा ट्वेंटी फाइव अपान सेवन, इससे बड़ा ट्वेंटी सिक्स अपान सेवन, और इससे भी बड़ा होगा ट्वेंटी सेवन अपान सेवन, और जो ये नंबर था वो हो गया ट्वेंटी एट अपान सेवन। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर one, this is one rational number, this is second, this is third, this is fourth, this is fifth, sixth. हमने छह रेशनल नंबर्स फाइंड कर लिए हैं। तो this is a simple method to find six rational numbers between any two numbers. The next question is find five rational numbers between three upon five and four upon five. सबसे पहले आप इसको यहाँ लिख लेंगे three upon five and four upon five. यहाँ पर देखिए डिनोमिनेटर सेम है। यदि डिनोमिनेटर सेम होता है तो न्यूमरेटर में डिफरेंस पहले चेक कर लेते हैं। तो थ्री और फोर का जो डिफरेंस है वो वन है, तो इसमें कोई भी रेशनल नंबर नहीं मिलेगा। तो हमें करना क्या है, बस सोचना इस तरीके से है कि इसके डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर में किसी नंबर से मल्टीप्लाई करने पर इन थ्री और फोर में डिफरेंस बढ़ने लगता है। तो बस हमें डिफरेंस बढ़ाना है और उसके लिए किसी नंबर से मल्टीप्लाई करना है नीचे और ऊपर, यहाँ भी नीचे और ऊपर। तो क्या करेंगे, किस नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमें देखना है यहाँ पर कि कितने रेशनल नंबर को फाइंड करना है। तो फाइव रेशनल नंबर को फाइंड करना है। तो हम यदि फाइव में एक ऐड कर दें तो सिक्स मिलेगा। सिक्स से यदि मल्टीप्लाई करें नीचे और ऊपर तो थ्री और फोर में जो डिफरेंस है वो फाइव का बढ़ जाएगा। तो let us multiply, तो यहाँ पे होगा थ्री इंटू सिक्स अपान, हम दोनों में सिक्स सिक्स मल्टीप्लाई कर रहे हैं ताकि ये नंबर वही रहे, फोर अपान फाइव ही रहे, क्योंकि कटने पर सेम हो जाएगा। यहाँ भी कटने पर थ्री अपान फाइव ही रहेगा। अब ये जो नंबर्स मिलेंगे थ्री सिक्स एटीन अपान ये थर्टी, और यहाँ जो मिलेगा इसको यहाँ लिखते हैं फोर सिक्स, इसको बाद में लिखेंगे, ओके। इसके जस्ट एटीन के जस्ट आगे वाला जो नंबर होगा वो कौन सा होगा, नाइनटीन अपान थर्टी। इसके आगे वाला नंबर कौन सा होगा, twenty upon thirty, twenty one upon thirty, इसके आगे वाला ट्वेंटी टू अपान थर्टी, इसके आगे ट्वेंटी थ्री अपान थर्टी, और इसके जस्ट आगे वाला नंबर जो होगा ये होगा फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर अपान फाइव सिक्स जा थर्टी। तो हमने फाइंड कर लिया फाइव, यहां से लेकर के यहां तक five rational numbers between this, ये कौन सा नंबर है, एटीन अपान थर्टी जो है थ्री अपान फाइव ही तो है। यहाँ लिख सकते हैं थ्री अपान फाइव, यहाँ पर इसके इक्वल टू लिख सकते हैं फोर अपान फाइव, बट यहाँ पर इन नंबर्स को थोड़ा सा इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लेते हैं। हेंस द नंबर्स आर, यहाँ से आप लिख लेंगे 19 में और 30 में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है तो इसको एज इट इज लिख दीजिए। यहाँ पे कैंसिल करना पड़ेगा, जीरो जीरो कैंसिल हो गया, टू अपॉन थ्री मिलेगा। यहाँ पर भी कैंसिल होगा, थ्री वन जा थ्री टेन एंड थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, सेवन अपॉन टेन। यहाँ पर होगा फिफ्टीन इलेवन टू से इलेवन अपान फिफ्टीन। नाउ यहाँ पे कुछ नहीं कटेगा, ट्वेंटी थ्री अपान थर्टी। तो these are the five rational numbers which are in between three one five and four one five जो हमने फाइंड कर लिया है। क्या इतने ही रेशनल नंबर हैं इन दोनों के बीच में? नहीं, there are infinite number of rational number between this and this, जो कि मैं पढ़ाया हूँ लेक्चर वन में। आप यदि प्लेलिस्ट से देख रहे हैं ये एक्सरसाइज तो आप देख सकते हैं उस प्लेलिस्ट में जाकर के मैंने सारा एक्सप्लेन किया हुआ है इसका concept. Okay, now the fourth question, ध्यान दीजिएगा। State whether the following statements are true और false, give reasons for your answers. तो हमें ये बताना है कि इसमें से ईच स्टेटमेंट गलत है या सही है, ट्रू है या फॉल्स है, और यदि फॉल्स है तो बताना है कि क्यों है, यदि ट्रू है तो बताना है कि क्यों है। चलिए पहले पढ़ते हैं first, every natural number is a whole number. तो सारे नेचुरल नंबर्स होल नंबर होते हैं। नेचुरल नंबर में वन होता है, टू होता है, थ्री होता है, फोर होता है, डॉट डॉट डॉट, इस तरह के नंबर्स होते हैं। होल नंबर्स में जीरो होता है, वन होता है, टू होता है, थ्री होता है, फोर होता है, ऐसे नंबर होते हैं। तो आप देख पा रहे हैं कि सारे नेचुरल नंबर्स इस होल नंबर वाले सेट में हैं, क्योंकि वन टू थ्री फोर यहाँ से है ही। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल ट्रू है। तो लिखेंगे this statement is true because, reason क्या होगा, रीजन देना है आपको। रीजन ये होगा कि natural number starts with, starts from one and whole numbers starts from zero, so, uh, all natural numbers will be included in whole numbers, are included in whole numbers. Okay, now the next question, every integer is a whole number. Integers, integers का जो सेट होता है वो कुछ ऐसा होता है, पहले जीरो होगा, इधर negative numbers minus one, minus two dot dot, इधर जो होगा प्लस में वन टू डॉट डॉट। तो ऐसे होते हैं इंटीजर्स। होल नंबर में क्या होगा, केवल जीरो से स्टार्ट होगा, zero one two three dot dot dot. आप देख पा रहे हैं कि यहाँ बोला है कि every integer is a whole number, ये कैसे हो सकता है? इंटीजर में माइनस वन, देखिए माइनस वन यदि लेंगे तो माइनस वन इसमें नहीं है, माइनस टू इसमें नहीं है, तो लिखेंगे कि this is false because, because negative numbers, negative numbers Does not lie in whole numbers, whole numbers. Okay, चलिए अब हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, every rational number is a whole number. ये तो बिल्कुल ही नहीं हो सकता क्योंकि रेशनल नंबर बहुत बड़ा सेट होता है, whole number is just this, मतलब जीरो से स्टार्ट होता है, one two three dot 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 ऐसा कुछ होता है। लेकिन रेशनल नंबर्स इसका तो मतलब कुछ अता पता ही नहीं है, कोई बता नहीं सकता, कोई काउंट नहीं कर सकता कि कितने रेशनल नंबर्स है, या यहाँ पर लिखा नहीं जा सकता। जितने भी फ्रैक्शंस होते हैं, जितने भी निगेटिव फ्रैक्शन, जितने भी पॉजिटिव फ्रैक्शंस होते हैं, सारे को मिलाकर बोला जाता है रेशनल नंबर्स। और ये सारे होल नंबर्स भी होते हैं। बट यदि जैसे कि हमें बताना हो कि ये फॉल्स है या क्या है, तो हम बोलेंगे ये फॉल्स है, और रीजन क्या देंगे, तो रीजन होगा, रीजन ये होगा कि three upon four is not a whole number. एक ही बस एक एग्जाम्पल लेकर बस दिखा दीजिए, ठीक है। रेशनल नंबर में से कोई एक एग्जाम्पल लीजिए और उसको बोल दीजिए कि ये होल नंबर नहीं है, तो ये सही रीजन होगा। एक भी यदि नहीं है तो कैसे कहा जा सकता है कि every rational number is a whole number? यदि एक भी नहीं है तो एक कोई ऐसा मिल जाए जिससे कि पता चल जाए कि होल नंबर में वह रेशनल नंबर नहीं है, तो एवरी रेशनल नंबर कैसे हो सकता है? तो therefore it is false because of this. Okay, तो हमने ये सॉल्व कर लिए सारे क्वेश्चंस। अगले वीडियो में यदि आप प्लेलिस्ट में हैं तो अगले वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगा rational irrational numbers. This is here irrational numbers. Thank you so much for watching. Bye.